नमस्ते, मैं हूं Dr. Aanchal पंत और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप कैसे ग्लोई स्किन पा सकते हो, कैसे अपनी स्किन को स्मूथ बना सकते हो और इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। एकदम छोटे सिंपल स्टेप से कैसे आप अपनी स्किन को इम्प्रूव कर सकते हो उसके बारे में बताऊंगी। और जो भी मैं products बताऊंगी वो सारे टाइप के स्किन टाइप के लिए सूट करेगा, जैसे कि अगर आपकी ड्राई स्किन हो या ऑयली स्किन हो या कॉम्बिनेशन स्किन टाइप हो, उसमें भी ये products अच्छे से काम करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहले तो ध्यान रहे कि आपकी हेल्थ जब अच्छी होगी तभी जाके आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी। तो आपका डाइट कैसा है, कि आप ज़्यादा जंक फूड खाते हो, फास्ट फूड खाते हो, ज़्यादा मीठा खाते हो, उसका भी बुरा असर रहता है अपने स्किन में। आपकी लाइफस्टाइल कैसी है, आप कितना स्ट्रेस में रहते हो, उसका भी असर दिखता है अपने स्किन में। कि आप रोज़ एक्सरसाइज करते हो कि नहीं, दिन में हर रोज़ एटलीस्ट थर्टी मिनट्स भी एक्सरसाइज करोगे तो उसका बहुत अच्छा असर आता है आपके स्किन में। कि आप ज़्यादा समय स्क्रीन में बिताते हो, उससे भी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स होना, पफिनेस होना, ऐसा देखा जाता है और आपकी ओवरऑल स्किन एकदम टायर्ड लगती है। और क्या आप अच्छे से रात को सोते हो, इसका भी इम्पैक्ट रहता है स्किन में। तो आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप सात आठ घंटे सोते हो तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा बेटर लगती है, आप फ्रेश दिखते हो और वेल रेस्टेड दिखते हो। तो ये भी बहुत ज़रूरी है स्किन को अच्छा दिखाने के लिए। अच्छा स्किन जेनेटिक्स के ऊपर भी डिपेंडेंट रहता है कि आप कैसे एजिंग होती है, आपके कैसे झुर्रियाँ आते हैं, आपका कितना सैगिंग होता है, ये सब जेनेटिक्स के ऊपर भी काफ़ी हद तक डिपेंड करता है। तो ये सारे फैक्टर्स होते हैं। और ब-, पहले जो मैंने बताए थे छः फैक्टर्स, वो तो एक्चुअली आप चेंज कर सकते हो, वो छः फैक्टर्स आपके हाथों में है उसको चेंज करना। तो प्लीज़ अपने डाइट, लाइफस्टाइल के ऊपर ज़रूर ध्यान दें, उससे भी आपकी स्किन काफ़ी हद तक बेटर हो सकती है। अब मैं बताऊंगी क्या products इस्तेमाल कर सकते हो जैसे कि आपकी स्किन में ग्लो रहे और आपकी स्किन healthy रहे। तो इसमें हम डिवाइड करते हैं morning रूटीन और Night रूटीन। तो morning में आप क्या-क्या इस्तेमाल कर सकते हो। तो सुबह उठते ही आप अपने चेहरे को धोओगे, इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हो foxtale की हाइड्रेटिंग क्लेंज़र। ये क्लेंज़र बहुत अच्छा रहता है morning के टाइम पे, ये एकदम जेंटल है, ज़्यादा, अ, इरिटेटिंग नहीं है आपके स्किन के लिए और बहुत नाजुकी से आपकी स्किन को क्लीन करता है। पहले अपने चेहरे में पानी लगाओगे, उसके ऊपर आप एक पंप ये फेस वॉश का लेके अपना चेहरा इससे धोओगे, इससे भी आपकी स्किन बहुत स्मूथ, क्लीन और फ्रेश फील रहेगी। इसके बाद आप यूज़ करोगे विटामिन सी। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है foxtale का vitamin C serum. इसका दो पंप आप लेके अपने चेहरे में अच्छे से इसको स्प्रेड करोगे और नेक में भी आप इसको ज़रूर लगाइए। विटामिन सी अच्छा इंग्रेडिएंट होता है अपने स्किन रूटीन में इंक्लूड करने के लिए। जो विटामिन सी है वो आपके डार्क स्पॉट्स को लाइट करेगा, आपके झुर्रियों को बनने से भी थोड़ा कम करेगा और आपके स्किन को यूवी रेडिएशन, सन रेज से भी बचाएगा। इसीलिए विटामिन सी एक अच्छा इंग्रेडिएंट होता है अपने स्किन केयर में इंक्लूड करना, क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो विटामिन सी को आप सुबह के टाइम पे ज़रूर इस्तेमाल करें। जब विटामिन सी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए तो उसके ऊपर आप एक मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल कीजिए। आप देखिए कि मॉइस्चराइज़र में सेरामाइड हो। सेरामाइड मॉइस्चराइज़र स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये स्किन के जो बैरियर है उसको मेंटेन रखता है, तो आपके स्किन को ड्राई होने से भी बचाएगा और आपके स्किन में अगर कुछ भी इरिटेशन है, इचिंग है, उसको भी ये सेरामाइड मॉइस्चराइज़र कम करेगा। यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है foxtale का ceramide मॉइस्चराइज़र। ये हर टाइप के स्किन को सूट करेगा। अगर आपकी स्किन ड्राई है या कॉम्बिनेशन ऑयली, ये सब स्किन टाइप में ये मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से काम करेगा। ये ऑयली भी नहीं फील करता, लेकिन फिर भी आपकी स्किन बहुत अच्छी स्मूथ और मॉइस्चराइज्ड फील रहेगी। जैसे आप देख सकते हो ये मॉइस्चराइज़र से स्किन बहुत ग्लोई और स्मूथ दिख रही है। तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हो विटामिन सी के ऊपर। आप ये मॉइस्चराइज़र मेकअप के नीचे भी लगा सकते हो। अगर आप थोड़ा सा फाउंडेशन लगाना चाहते हो तो ये मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छा बेस बना देगा आपके स्किन को, तो उसके ऊपर आप फाउंडेशन या कंसीलर भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मॉइस्चराइज़र के बाद आता है सनस्क्रीन। सनस्क्रीन बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है मॉर्निंग skin care routine में, ये आप बिल्कुल ना स्किप करें। अगर आप घर के अंदर हो तो भी एक बार आप सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं, क्योंकि जो भी बालकनी में आप जाते हो या जो भी खिड़की से धूप आती है वो भी आपके स्किन में डार्क स्पॉट्स कर सकते हैं। अगर आप बाहर घूमते हो तो हर दो-दो घंटे में आपको सनस्क्रीन लगाने की ज़रूरत रहती है। यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है सनस्टॉप सिल्क सनस्क्रीन। इसको आप अच्छे से ऐसे जैसे मैंने दिखाया है वैसे लेके अच्छे से अपने चेहरे में लगाएं और सनस्क्रीन को थोड़ा सा टाइम दे एब्जॉर्ब होने के लिए। इसको अच्छे से ब्लेंड करें ताकि ये अच्छे से आपके स्किन में मर्ज हो जाए और वो दिखे ना। तो ब्लेंडिंग ऑफ सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा वाइट कास्ट रहता है अगर आपके सनस्क्रीन में जिंक ऑक्साइड है तो, लेकिन जिंक ऑक्साइड आपके स्किन को अच्छे से प्रोटेक्शन भी देगा और थोड़ा सा आप दो से तीन मिनट इसमें स्पेंड करोगे इसको अच्छे से ब्लेंड करने के लिए तो ये आपकी स्किन में दिखेगी भी नहीं और अच्छे से आपको सन प्रोटेक्शन भी देगी। तो ये था मॉर्निंग रूटीन। बस एक फेस वॉश, एक विटामिन सी, मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन, इतना भी आप हर रोज़ इस्तेमाल करोगे आपकी स्किन बहुत बेटर दिखेगी। अब मैं बताऊंगी night time skin care routine. तो आप रात को क्या इस्तेमाल कर सकते हो जिससे कि आपकी स्किन ग्लोई और हेल्दी रहे। पहले तो आप अच्छे से अपने फेस को धोगे, तो ये foxtale डुएट क्लेंजर बहुत अच्छा है आपके मेकअप निकालने के लिए और जो भी वाटरप्रूफ सनस्क्रीन है उसको भी निकालने के लिए। मैंने सुबह सिर्फ वन पंप इस्तेमाल किया था, लेकिन शाम को मैं दो या तीन पंप इसका इस्तेमाल करती हूँ। फिर अच्छे से डैम्प स्किन में, भीगा हुआ स्किन में अच्छे से इसको लगाती हूँ। इसको थोड़ा टाइम दे, आप अच्छे से इसको फोम करने दे और इसको थोड़ा सा मसाज करें स्किन में ताकि आपकी सारी makeup, waterproof mascara, eyeliner और जो भी सनस्क्रीन है वो अच्छे से निकले। इसको थोड़ा आप टाइम दे, जल्दीबाजी ना करें क्योंकि स्किन को अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी रहता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है आपके night time skin care routine में।
इसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हो करेक्टिव क्रीम्स। हमारे स्किन टाइप में डार्क स्पॉट्स दिखने लगते हैं, तो इसीलिए आप अल्फ़ा आर्ब्यूटिन या कोजिक एसिड या एसिलिक एसिड बेस्ड क्रीम्स इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ मैंने इस्तेमाल किया है मिनिमलिस्ट का अल्फ़ा आर्ब्यूटिन सीरम। इसको आप बस थोड़े से ड्रॉप्स जहाँ जहाँ पे आपको डार्क स्पॉट्स लगते हैं वहाँ पे लगा सकते हो। इसको दो मिनट दे एब्जॉर्ब होने के लिए। उसके बाद आप लगाना रेटिनॉल क्रीम। रेटिनॉल जो है एक विटामिन ए डेरिवेटिव है, ये झुर्रियाँ को कम करता है, आपके ओपन पोर्स को कम करेगा, आपके स्किन को मोर इवन टोन देगा, स्कार्स को भी थोड़ा इम्प्रूव करेगा। तो इसीलिए रेटिनॉल आप रात को ज़रूर अपने चेहरे में लगाएं। और जैसे मैंने इस video में दिखाया है वैसे ही आप रेटिनॉल को लगाएं। थोड़ा सा ही क्वांटिटी लेना है, बस पी साइज्ड अमाउंट, एक मटर के दाने जितना ही आपको लेना है ये रेटिनॉल, और छोटे छोटे इसको डॉट करके अपने पूरे चेहरे में स्प्रेड करें। ऐसे आप कोई एरिया स्किप भी नहीं करोगे और अच्छे से इवनली आप ये रेटिनॉल को इस्तेमाल कर पाओगे पूरे चेहरे में। रेटिनॉल के बाद आप फिर से एक सेरामाइड मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने यूज़ किया है ये foxtale का सेरामाइड मॉइस्चराइज़र। ये मैंने सुबह भी यूज़ किया था, रात को मैं थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में इसको इस्तेमाल करती हूँ। सो तीन पंप अच्छे से आपके स्किन को प्रॉपरली मॉइस्चराइज़ करेगा। रात के लिए मॉइस्चराइज़र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप एसी ऑन करके सोते हो या फ़ैन ऑन करके सोते हो तो ये आपको स्किन को ड्राई कर सकती है और आपकी स्किन से नमी खींच सकती है। तो जब आप सुबह उठोगे तो आपको लगेगा कि आपकी स्किन में झुर्रियाँ और ज़्यादा दिख रही है और एकदम खींचा खींचा लग रहा है। इसीलिए एक सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र रात को यूज़ करना बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है स्किन के लिए। ये आपके रेडनेस, इचिंग, इरिटेशन को भी कम करता है। अगर आपके स्किन में कोई भी लाल दाने हैं या खुजली जैसा है या इरिटेशन है, आपको खिंचा खिंचा लग रहा है, उसको भी ये सेरामाइड क्रीम बहुत अच्छे से कम करता है। तो सेरामाइड क्रीम ज़रूर इस्तेमाल करें रात को। जो हमने पहले इस्तेमाल किया है करेक्टिंग क्रीम्स और रेटिनॉल, वो भी अच्छे से सील हो जाता है। ये भी अच्छे से काम करेंगे जब एक सेरामाइड का लेयर होगा ऊपर, तो ये आप ज़रूर लगाएं। तो बस इतना ही था night time skin care routine. आप इतने भी बस स्टेप्स फॉलो करोगे, एक अच्छा सा क्लेंजर, उसके बाद एक रेटिनॉल क्रीम, एक करेक्टिंग क्रीम और एक मॉइस्चराइज़र, इतना भी आप इस्तेमाल करोगे तो आपकी स्किन काफ़ी अच्छी रहेगी। ये रूटीन आप रेगुलर बेसिस में फॉलो कीजिए। तीन से चार महीने में आपको डेफिनेटली अपने स्किन में सुधार लगेगा, आपको डार्क स्पॉट्स कम लगेंगे, आपकी स्किन स्मूदर लगेगी और ग्लोई भी रहेगी। तो ग्लोई स्किन पाने के लिए ज़्यादा खर्चा करना और महंगी products यूज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सिंपल भी products आप यूज़ करोगे तो भी आपको अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा। मैंने जो भी products मेंशन किए उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक करूँगी। अगर आपको foxtale के products खरीदने हो तो मेरा कोड ज़रूर इस्तेमाल करें, आंचल 15, आपको इसमें एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा।
मैं foxtale को शुक्रिया करना चाहती हूँ ये video में मेरे साथ कोलैबोरेट करने के लिए। मैं आशा करती हूँ आपको ये video अच्छा लगा और इससे कुछ सीखने को मिला। ध्यान रहे कि आपकी स्किन अच्छी करने के लिए आपको महंगे products की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस simple steps भी आप फॉलो करोगे तो आपकी स्किन स्मूथ और ग्लोई दिखेगी। आपको अगर ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप मुझे मेरा Instagram handle doctor Aanchal MD में ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पे मैं हर रोज़ ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करती हूँ। हमारा ये video देखने के लिए शुक्रिया।